तो नमस्कार मित्रों आज की इस हसीन सुभह के साथ देखिए बस सूरज सूर्य देवता उख चुके हैं समय हो चुका है हमारा स्नान हो चुका है कारवा भारत के एक और एपिसोड में व्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत अभिनेंदन आज हम यहां से जाने के लिए तयार हैं मनाली मतलब लद्दाख हम एक्जिट कर रहे हैं और मनाली जा रहे हैं तो आँटे आप कब आ रही है फिर रजिस्थान एक दम है ना हम पोन पर बात करते रहेंगे और कभी कोई फेस्टिवल होता है ना हमारे उदर तब आईएगा और अच्छा लगेगा बेटी एक दम चलिए ठीक है दिदी फोन पर बात करेंगे हम तो इस प्रकार मित्रो लद्दाख की बहुत सारी बहुत सारी स्मृतियां अपने मन में समेटे हम यहां से इजाजत ले रहे हैं मन तो नहीं कर रहा पर जीवन का क्रम है आगे बढ़ना है चलते जाना है और हम भी कही न कहीं उसी कृम से बंधे हुए है तो हम भी बढ़ते जा रहे हैं शायद आपको लगता हो कि हम विक्रम जी के साथ हानले नहीं जा पाए देंचौक नहीं जा पाए उम्लिगला नहीं जा पाए पर मैं अगर वैसल की बात रुकेंगे, हमें नहीं पता हम हॉल्ट कहा लेंगे, हमें बिल्कुल भी नहीं पता कि हम किन से मिलने वाले हैं, तो आज जो हो रहा है, हम सहज रूप से उसका आनंद लेते जा रहे हैं, कतई हमारे मन में कोई गलानी भाव नहीं है, कतई हमारे मन में कोई पच्तावा नहीं ह कि भाई इस बार तो हम एक सर्किट करने के लिए आये थे और वो नहीं कर पाए और देखिए ना अगर हम शायद उधर जाते तो इतनी अच्छी यादें जो हमने उस विवाह में जाकर समेटी इतने अच्छे लोगों से हमारी मुलाकात हुई, दीदी से मुलाकात यह तो एक रिष्टा ही बन गया, एक नया परिवार बन गया तो यही होना हमारे जीवन में तैथा जिसको हमने बहुत सहज रूप से पिछले कुछे दिनों में देखा और अब इन सब की अच्छे यादे, हसीन यादे अपने मन में समेटे बढ़ रहे आगे, कर रहे हैं लदाख एक्जिट तो चलिए फिर उपशी की ओर से हम बाहर निकल रहे हैं, यहां के सुन्दर नजारे आपको दिखाते हैं तो फिलाल अमने रास्ते में सहज ही एक हौल्ट ले लिया है पीने के लिए गर्मा गर्म चाय तो यह देखिए, अंटी ने सुबह सुबह दीदी ने हमारे लिए चाय रखी दी यह है यहां की लद्दाखी चाय जिसको नमकीन चाय भी बोलते हैं और वैसे तो यहां पर लोग इसको बहुत ही रेगुलरली पीते हैं मतलब इतने रेगुलरली पीते हैं कि कब खाली नहीं होने देते हैं पर हम higher altitude पर बढ़ रहे हैं तो दीरे दीरे इसका आनन्द भी ले रहे हैं और वादियां वाकई यह जो रोड है ना मनाली वाली मतलब टांगलांगला से लेकर उपशी तक इस पे इतनी अच्छी scenic beauties हैं आप कभी भी आएं तो यहाँ पर एक halt जरूर लीजिएगा शेश फिलहाल ले टांगलांगला यहां से शायद बचा है टांगलांगला टॉप बचा है शायद यहां से 40 किलोमीटर तो चाय पीते हैं बढ़ते हैं आगे पहुचते हैं टांगलांगला टॉप और देखे जिस प्रकार परिवार में हम कहीं बाहर निकलते हैं तो भोजन पैक किया जाता है उसी प्रकार अंटी ने दीदी ने पैक किये हैं बच्चों के लिए मुमूज जो कल रात को बनाये थे अब देखे न ये स्नेह जो है ये बस बन जाता है और मुझे लगता है भारतिय वैन लाइफ की ये एक अदबुत सुंदर्ता है सौंदर्य है जो आपसी परस पर स्नेह आपसी परस परभाव एक नया परिवार कुछी दिनों में विकसित हो जाता है कैसले बनाया थंड ठंड ठंड अच्छी अच्छी अवनी मेडम उठेंगे अब कRIता है कRIता है कRIता है कर दो कि अपिंग दो कर दो कि एंग। तो फिलाल हम आधा टांगलांगला लगभग चड़ चुके हैं और सबसे अच्छी खुशी की बाद यह है कि अभी तक इस गाड़ी ने एक बार भी मिसिंग नहीं करी है मैं आपको जो पूर बनुभव तो खेर आप से तो क्या ही चुपा है आपको ब्लॉग मैंने दिखाया है मतलब जो एक रिदम बनना चाहिए था ना गाड़ी का वो बनता ही नहीं था अब जो भी हुआ मतलब सेटिंग पहले तराब थी सही थी पर अभी जो सेटिंग हुई है उसमें मुझे लग रहा एक तब पर्फेक्ट है और सेकंड गेर पर मैंने कहीं इस पर फर्स गेर भी डाला तो ऐसा भी नहीं लग रहा कि पावर में कहीं लैक कर रही है अल्टिट्यूड अभी मैं बोलू तो हम साड़े सत्रा हजार फीट तक जढ़ने वाले अभी हम होंगे शायद सोड़ा एख़ार फीट तॉप मुझे लगबग दिखी रहे यहां पर बर्फ है सामने सो अच्छा रहा यह कि हम वह से भापस लौट है हम ने अपनी कैपरवें को त्यून करा लिया और मुझे लगता है और मुझे लगता है और बैता अडंग से हम आगे अपनी यात्रा को पैंटिनियों कर सकते हैं तो अभी हम टांगांगा पहुंच नहीं वाले हैं और देखी हमारी गाड़ी ना दूओं कर रही है और ना ही मिसिंग तो अटलास हम पहुँच चुके हैं टांग लांगा टॉप और यहूं तो हम पहले भी दोटीन बार यहां आटुके हैं पर इस गाड़ी के साथ इस प्रकार से आना मतलब बहुत ही स्मूद इस बार रहा है तो बहुत अच्छा लग रहा है और अब हमें लग रहा है कि हमार अच्छा टून्ड एक अच्छा टेस्टेड टून हमने पहले भी गराई दी नाओ इट इस टून्ड एंड टेस्टेड तो जी टांग लंग ला पे लिया जाएगा शांदार चाय का अनन्द दीदी की बनी हुई चाय यह जी लड़ा की चाय जो हाई यॉल्टी पर बहुत ही फायदेमंद होती है मस्त हुआ निकालगा है बढ़े जी आप से इस स्वायर होती है तुमें चानल शाक करा है अरे क्या पात है वे नहीं की है हलो जी मैं थोड़ा साइड में रोको हाँ जी विल्कुल विल्कुल तो अन्जान जगों पर अगर कोई मिलता है तो वागई अच्छा लगता है नमस्कार जी कैसे हैं वह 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 कहाँ अभी कवर करके आ रहे हैं अच्छा क्या बात है क्या बात है और उसके बाद हम अभी ले जा रहे हैं अच्छा ले भी पूरा कवर करेंगे फिर शी नगर से एकजिट कर गे अरे वाँ फिर देखते हैं टाइम बचेगा तो केदान ना जाएंगे क्या बात है क्या बात है उत्रहकंड जाएंगे वाँ भी बेसिक सा सेटप है अपना जिम का समान साइड अमबल सब कुछ जिम में साबने का अपने लेके चलते हैं अरे वाँ दिर दिर जब थोड़ा अच्छा हो जाएगा तो हम भी कैमपर बनाएंगे और यह अब की तो बहुत वीडियो देखिया अरे तो दूर से देखे आपने का अरे आट जो नंबर कैमपर रहना गी कहां से आप लोग अभी हम फरिदाबाद डेली के पास अच्छा डेली रहते हैं चलिया है अल दी वेरी बेस्ट आपकी जर्मी के लिए हम लोग लेत मतला लदाख रीजन थे अच्छा लदाख थोड़ा बहुत एक्स्प्लोर करके अभी थोड़ा सा टाइम का इसबर बाउ तो यह आपका इसन ग्लबा कर से मिला वाइट वाला वाइट होता है कामपरवैं का व्याइट ही नंबर होता है अच्छा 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 अब मेर चैनल देख नेख लेगना शालिय को खुछ थोड़ा साभीत हुआ नहीं जोड़री है कर दो कर दो कर दो कर दो तो हमारी गाड़ी के दो टायरों के पीश फस गया है पत्थर तो हमारी पास जो जैक की रॉड थी उससे निकाल गया है तो यहां पर दिए पत्ता हो तो हमारी को धत्ग मुद्दक फद्क निकल जा मुटता है फिल्हाल हमने पांग से लगभग कोई 20 किलो मीटर पहले अपनी गाड़ी रोकी है यह जो आपको राइट में और इधर लेफ्ट में यह सड़क दिखाई दे रहे है यह ऐसा है जैसा कि हमारा कोई नैशनल हाईवे हो लगभग 40 किलो मीटर की यह पूरी रोड है बहुत ही अच्छी रोड है वैली है बेसिकली यह देखें यह पहाड है अदर और इन पहाडों के बीच में से पहाड भी मतलब रोड के दोनों साइड कम से कम मुझे लगता है 500-500 मीटर तक कुछ नहीं है और बीच में जाती है यह फ्लैट रोड मतलब बहुत जदन न तो कोई ups and downs है न कुछ है तो हमारी गाड़ी चलती हुए आई है यहां तक अराम से 70-70 की स्पीड में इधर हमने लिया है एक छोटा सा ब्रेक भोजन के लिए और भोजन में quick and fast conflicts तो दूद conflicts जर्म हो गए थे हो गया पूर हो गया भोजन बचा है चलिए तो बस भोजन पूर्ण करते हैं बढ़ते हैं देखते हैं आज शाम तक कहां महुच पाते हैं तो चलिए जी all set all go और हमारा भोजन हो चुका है पूर्ण चलते हैं बढ़ते हैं आगे बजे हैं दिन के एक दोस्तों हम अल्मोस्ट पहुंच गए हैं पांग यह देखिए मैं आपको दिखाता हूँ यह जो नीचे पूरा set up है यह है पांग का और इधर कैमपरवेन खड़ी है पर जिसलिए मैंने गाड़ी रोकी यहां पर वो है यह द्रिश्य है यह देखिए जी ऐसा लगता है जैसे किसी राजा ने कभी कोई महल यहां पर बसाया हो और उसकी पूरी बस्ती मतलब छोटे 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 घर नुमा आकरती में यह मिट्टी के पहाड यहां पर है और और थोड़ा से जून पर दिखाता हूँ यह देखिए जी वाका यह द्रश्य नहां हमेशा पांग का नाम जब भी आता है न तो यह द्रश्य मुझे सहज ही अपनी ओरा कर्शित करता है मैं मैडम से बोलता हूँ कि मैं इतना बोलता हूँ तो साथ रह रहे के कुछ तो सीख ले मैडम मोलती नहीं नहीं तो नहीं हम क्या करें आप ने जीवन में यही किया है बोल बोल के बोल बोल के बताओ जी चलिए बढ़ते हैं आगे तो इस प्रकार में तो वैन लाइफ के अपने आज के सफर में हम आगे बढ़ चले कहां को ये तो हमें भी नहीं पता जहां तक ये रास्ते ले जाएंगे जहां ही मंजिले ले जाएंगे बस वहीं तक हम पहुँचेंगे और लेंगे आज का नाइट हॉल्ट अभी तक का रास्ता बहुत ही अच्छा था बहुत ही कमफरड़ेबल था बट आगे कुछ चैलेंजिस आने वाले हैं जो भी चैलेंजिस आएंगे वो हम आपको दिखाएंगे अगले व्लॉग में तक तक आप रखेगा अपना खयाल स्वस्त रहेगा खुश रहेगा शीगर यहां से आगे की यात्रा के साथ आपसे होगी मुलाखात नमस्कार अढेवा दो, वेढेड़ो, वेढे़ो अढे़ो, वेढे़ो, वेढे़ो झाल झाल